Hello guys, welcome to this new video. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं tuple functions एंड मेथड, यानी tuple जो हम डेटा स्ट्रक्चर्स की सीरीज कंटिन्यू कर रहे हैं Python के अंदर, उसके अंदर हम टपल्स के ऊपर कौन-कौन से इनबिल्ट फंक्शंस या मेथड है जो हम परफॉर्म कर सकते हैं, जिससे हमें जो है एक बहुत ही यूनिक वे में जो है फटाफट से आउटपुट मिल जाता है और हमें multiple line of code write करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो बिल्ट इन फंक्शंस का मतलब यही होता है जो इनबिल्ट फंक्शंस Python ने खुद ऑफर किए हैं हमें यूज करने के लिए। हालांकि हाँ, ये भी किसी ने कोड किए हैं, बट एज ए यूजर आप इन्हें डायरेक्टली यूज कर सकते हैं और फटाफट आउटपुट पा सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर सबसे पहले हम कुछ फाइव सिक्स फंक्शंस या फिर methods हैं जो हम डिस्कस करेंगे और उसके तुरंत बाद इसी वीडियो के अंदर मैं आपको हमारे Python के प्लेटफॉर्म यानी आईडीएलई के अंदर इन सभी फंक्शंस का यूज करके दिखाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले फंक्शन के साथ जो है हमारा len फंक्शन। हमारा len फंक्शन क्या करता है, जैसे कि इसके नाम से पता चलता है len, लेंथ का हाफ, यानी कि अगर हम लेंथ कीवर्ड का हाफ कर दे तो आता है len. तो len फंक्शन क्या करेगा, हमारे किसी भी tuple की लेंथ बताएगा। सिंपल सा इसका बेसिक सिंटेक्स है। ये क्या करेगा, सिंपली हमें len टाइप करना है और ब्रैकेट में tuple का नेम दे देना है। यहाँ पे एक एग्जांपल है जिसमें मैंने टी नाम का एक tuple क्रिएट किया जिसके अंदर मेरे चार एलिमेंट है, वन, ए, बी और टू। जैसे मैं len ऑफ टी को टाइप करके एंटर हिट करता हूँ, मेरे पास आउटपुट आता है फोर। तो ये क्या कर रहा है, मेरी टी tuple की लेंथ को प्रोड्यूस कर रहा है, यानी रिटर्न कर रहा है एज आउट। दूसरा फंक्शन आता है हमारा इसके अंदर the max function. Max again नाम से पता चल रहा है मैक्सिमम वैल्यू को रिटर्न। तो this function returns the element from tuple having the maximum value. तो सेम इसका बेसिक सिंटेक्स है, max ब्रैकेट में tuple नेम हम पास कर देंगे तो उस कंप्लीट tuple की लिस्ट में, यानी कि उस कंप्लीट tuple के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सभी के अंदर से जिस एलिमेंट की सबसे ज्यादा यानी मैक्सिमम वैल्यू होगी उसे वो रिटर्न कर। सेम मेरा एक एग्जांपल टी नाम से मैंने tuple क्रिएट किया जिसके अंदर मेरा एलिमेंट है वन सेवन फाइव टू, और जैसे मैं max ऑफ टी यानी max ब्रैकेट में tuple नेम टी पास करता हूं और एंटर हिट करता हूं तो मेरे पास आउटपुट आता है सेवन, यानी कि इस टी tuple के अंदर मेरी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो है मेरी सेवन। नेक्स्ट हमारे पास फंक्शन या फिर मेथड आता है min फंक्शन। min फंक्शन क्या करता है, returns the minimum value from the tuple. तो सेम जैसे max फंक्शन का सिंटेक्स था, max की जगह यहाँ पे हो जाएगा min, ब्रैकेट में tuple नेम वन सेवन फाइव टू मेरा सेम tuple है जिसके अंदर मैं min ऑफ टी प्रेस करता हूँ तो मेरे पास आउटपुट आता है one, because one is the smallest element in the tuple. तो नेक्स्ट मेरा फंक्शंस आता है इसके अंदर index फंक्शन। यहाँ से जो मेरे फंक्शंस है ये क्या करते हैं, हमारे प्रोग्रामिंग के अंदर जो भी हमारी रिक्वायरमेंट्स होती है, सपोज सर्चिंग की, सॉर्टिंग की, इस तरीके की जो रिक्वायरमेंट्स होती है वो हमारे कुछ बिल्ट इन फंक्शंस अब से जो शुरू हो रहे हैं इस वीडियो में वो परफॉर्म करते हैं। सो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको सभी चीजें समझ में आए। तो index फंक्शन क्या करेगा, this method returns the index value of a particular element. जैसे कि इस Python की डेटा स्ट्रक्चर सीरीज के अंदर मैं आप सभी के साथ डिस्कस कर चुका हूं कि index क्या होते हैं और indexing क्या होती है। तो यहाँ पे मैं एक छोटा सा ओवरव्यू दूंगा।
किसी भी tuple या किसी भी डेटा स्ट्रक्चर्स के अंदर जो कि मल्टीपल वैल्यू को स्टोर करता है, कोई भी वैल्यू किस पर्टिकुलर पोजीशन पे है उसे हम index बोलते हैं। तो index फंक्शन का हम यूज करेंगे tuple नेम, जैसे सपोज मेरा यहाँ पे टी नाम का tuple है तो tuple नेम आ जाएगा मेरा टी डॉट index फंक्शन का यूज करेंगे और ब्रैकेट में आइटम पास करेंगे जिसकी हमें index वैल्यू या फिर जिसकी हमें पोजीशन वैल्यू चाहिए। तो इसको एक एग्जांपल की हेल्प से समझते हैं। सेम tuple मेरा 1752, टी मेरा tuple name dot index bracket में 7, यानी कि अभी 7 जो वैल्यू है इसका index क्या है, इसकी पोजीशनिंग क्या है। तो नेक्स्ट फंक्शन आता है अब हमारा count. अगेन नाम से पता चल रहा है count से, तो this method returns the frequency of a particular element. Frequency mean how many time it occurs in the tuple. Basic syntax again, tuple name dot count और ब्रैकेट में आइटम जिसकी हमें फ्रीक्वेंसी चेक करनी है। एग्जांपल टी नाम से tuple क्रिएट किया 17752, तो मुझे चेक करना है कि इस tuple के अंदर 7 कितनी बार आ रहा है, तो टी डॉट count ब्रैकेट में 7, आउटपुट आया मेरा 2, यानी कि इस tuple के अंदर मेरा 7 2 टाइम्स आ रहा है। Next we have the sixth function, that is tuple function. This is the most used and important function in the tuple data. Why? Because this method create tuples from different type of value. ये मेथड क्या करेगा, डिफरेंट टाइप की वैल्यूज जो भी हम tuple के अंदर पास करते हैं उसको tuple में क्रिएट कर देगा। बेसिक से इसका सिंटैक्स है tuple ब्रैकेट में सीक्वेंस पास करेंगे, यानी कि जो भी हमारे एलिमेंट्स हैं हम उसे पास करेंगे। तो देखिए यहाँ पे अगर हमें एक एम्प्टी tuple क्रिएट करना है, यानी कि खाली tuple, तो हम सिंपली क्या करेंगे, tuple जो कि एक कीवर्ड है tuple को क्रिएट करने का, और ब्रैकेट में पैरेंथेसिस पास करके एंटर हिट कर देंगे तो मेरा एम्प्टी tuple क्रिएट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है मेरा creating tuple from a string. अब मुझे किसी स्ट्रिंग के अंदर से tuple को एक्सट्रैक्ट आउट करना है। Suppose t is equal to tuple bracket में एबीसी की जगह मैंने अपने नाम दे दिया कि मेरा नाम है Tech Master Edu. इसको हम एग्जांपल के थ्रू समझेंगे जब हम प्रैक्टिकली कर रहे होंगे अपने आईडीएलई के अंदर परफॉर्म। बट यहाँ पे से देखते हैं t is equal to tuple ABC की हेल्प से। एबीसी मैंने एक स्ट्रिंग पास किया, अब ये क्या करेगा, tuple कीवर्ड जो है या tuple मेथड जो है इस एबीसी को अलग-अलग एलिमेंट्स में ब्रेक कर देगा और टी नाम के tuple वेरिएबल में स्टोर कर देगा। ये हमारे छह function, len function, max function, min function, index function, count function और tuple function. अब इन सभी को फटाफट से हम अपने ट्राई करते हैं आईडीएलई के अंदर, यानी कि प्रैक्टिकल प्लेटफॉर्म के अंदर। तो सिंपली मैंने यहाँ पे क्या किया, अपना python का आईडीएलई एनवायरनमेंट ओपन कर लिया है, जहाँ पे हम प्रैक्टिकल परफॉर्म करते हैं किसी भी फंक्शंस को या किसी भी प्रोग्राम्स को। तो सबसे पहले हम tuples की बात कर रहे हैं, तो एक सिंपली TUP नाम का एक tuple क्रिएट कर लेते हैं और इस tuple के अंदर मैंने मेरी वैल्यूज रख दी 1 5 7 2 5 4, ये मैंने कुछ वैल्यूज रख दी मेरे tuple. अब हमने सबसे पहला फोकस किया था len ऑफ tuple, यानी कि len और tuple का नेम। जैसे मैं पास करके एंटर हिट करूंगा आउटपुट आता है 8, यानी कि इस tuple TUP वेरिएबल जो मेरा tuple है इसके अंदर कितने एलिमेंट्स है, 8 एलिमेंट्स है, यानी इसके अंदर 8 लेंथ का ये tuple है। नेक्स्ट हमने फंक्शन डिस्कस किया था max फंक्शन। max ब्रैकेट में अगेन tuple नेम में पास करूंगा, एंटर इट करूंगा नाइन, यानी इस tuple के अंदर मेरी जो सबसे मैक्सिमम वैल्यू है वो है नाइन। नेक्स्ट फंक्शन हमने डिस्कस किया था min, सेम सिंटेक्स बेसिक सा, min ब्रैकेट में tuple नेम, एंटर इट करेंगे, रिटर्न कर दिया smallest value in the tuple that is one in this tuple TUP। Next हमने डिस्कस किया था index फंक्शन। तो index फंक्शन का सिंटेक्स क्या था, tuple name TU dot index function index, और ब्रैकेट के अंदर हमने क्या पास किया था, जिस भी वैल्यू का मुझे index चाहिए। सपोज मुझे यहाँ पे चाहिए एट का index, यानी एट मेरे इस TUP tuple के अंदर किस पोजीशन पे है, TUP dot index eight. Output आया मेरे पास थ्री, लेफ्ट टू राइट ये indexing कर रहा है, तो वन की indexing जीरो, फाइव की indexing वन, सेवन की indexing टू और एट की indexing थ्री, यानी एट जो है मेरा इसके अंदर थ्री index पे स्टोर है। इसी तरह हम किसी दूसरे एलिमेंट की भी indexing निकाल सकते हैं। TUP tuple name dot index bracket में मैंने निकाला नाइन की, भाई मेरे को indexing बताओ, सेवन्थ index पे प्रेजेंट है। नेक्स्ट हमने डिस्कस किया था count function, tuple name dot count और ब्रैकेट में अगेन हमें आइटम पास करना है, यानी कि वैल्यू पास करनी है। तो भैया आप मुझे बताओ सेवन की count वैल्यू की सेवन कितनी बार आ रहा है, इसने मुझे आउटपुट दिया कि भैया आपका सेवन आ रहा है वन टाइम्स। चलिए इसके अंदर देखते हैं क्या कोई एलिमेंट ऐसा है जो मल्टीपल टाइम्स रिपीट हो रहा है। One five seven eight two five four nine नहीं हो रहा है, तो हम इसको क्या करेंगे, इस tuple के अंदर मैं एक और एलिमेंट यहाँ पे ऐड कर दूंगा। अब मेरा क्या होगा, टू यहाँ पे टू टाइम्स हो गया। अब हम क्या करेंगे, इस tuple के अंदर count करेंगे कि मेरा अब टू कितने टाइम्स आता है, क्योंकि मैंने TUP tuple को मेरे अपडेट कर दिया। तो इसने मुझे आउटपुट दिया टू, बिकॉज इसके अंदर मेरा जो टू है वो टू टाइम्स आ रहा है, यानी इस टू की फ्रीक्वेंसी इस tuple के अंदर टू है। Tuple function. अब सपोज मैं यहाँ पे एक वेरिएबल के अंदर, ए नाम के वेरिएबल के अंदर इस tuple को क्रिएट करता हूँ, और सबसे पहला हमारा था एम्प्टी tuple, तो मैंने इसके अंदर कुछ भी पास नहीं किया। जैसे मैं इस ए को प्रिंट कराऊंगा, मेरे पास एक एम्प्टी tuple आ गया। अब मुझे पता कैसे चला कि एम्प्टी tuple है, इसके दो तरीके हैं। एक है लेमन, बिकॉज हमें दिख रहा है कि इसके अंदर कोई भी वैल्यूज नहीं है। अगर मैं फिर भी चेक करना है तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, टाइप ए, यानी ये मुझे रिटर्न करेगा कि मेरा ए किस टाइप का है, क्लास कैसी है इसकी, tuple है। अब नेक्स्ट आता है मुझे किसी स्ट्रिंग के अंदर से कैलकुलेट। तो जैसे कि मैंने आपको कहा था कि हम क्या करेंगे, एक tuple क्रिएट करेंगे और उसके अंदर हम Tech Master Edu के नाम के स्ट्रिंग को tuple में कन्वर्ट करेंगे। तो मैंने एंटर प्रेस किया, ये देखिए इसने क्या कर दिया, T E C H space master space edu, इन सभी के स्ट्रिंग में जितने भी एलिमेंट्स थे, जितने भी अल्फाबेट्स थे, सभी को किसमें कन्वर्ट कर दिया, tuple में कन्वर्ट कर दिया। अब मैं चाहे तो इसे कहीं पे स्टोर करा सकता हूँ, A is equal to tuple tech master edu, और अब मैं ए को प्रिंट करा सकता हूँ, तो ए के अंदर मेरा स्टोर हो गया Tech Master Edu.
इसी तरह जैसे हमने स्लाइड्स में एग्जांपल लिया था कि हमने क्या किया था, एक स्ट्रिंग ए बी सी को Tuple में कन्वर्ट किया था। तो A B C different element जितने भी थे, जितने भी अल्फ़ाबेट्स थे उस Tuple के अंदर, उन सभी को एक Tuple में क्रिएट कर दिया। तो ये कुछ बेसिक्स और बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शंस है जो हम डेली लाइफ के प्रोग्रामिंग में यूज़ करते हैं, चाहे वो बेसिक हो चाहे वो इंटरमीडिएट हो, या समटाइम्स हम इन्हीं फंक्शंस का यूज़ करते हैं हमारी एडवांस प्रोग्रामिंग के। तो इन सभी फंक्शंस का आपको पता होना जरूरी, इसीलिए आज की ये वीडियो इतनी इंपॉर्टेंट थी जिसके अंदर हमने इन सिक्स टपल्स के मेथड और फंक्शंस को डिस्कस किया।